तो सर कितने मार्क्स का चैप्टर आएगा ये? टेन मार्क्स का, ठीक है। और जितने कम मार्क्स का है ये टेन मार्क्स, ट्वेल्थ के हिसाब से तो लगेगा बहुत ज़्यादा नंबर का, लेकिन ग्रेजुएशन के हिसाब से कम मार्क्स का ही है, तो ये चैप्टर हार्डली दो से तीन दिन में खत्म हो जाएगा। मैक्सिमम थ्री डेज में सारे क्वेश्चंस करके खत्म कर देंगे। अब इन्वेंट्री का मतलब क्या है सर? इन्वेंट्री का मतलब है आपका स्टॉक। इन्वेंट्री का मतलब है दैट इज स्टॉक। और सर स्टॉक का मैनेज करना, मैनेज करना स्टॉक का बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। अगर आपने स्टॉक को मैनेज नहीं किया तो आपका बिजनेस लॉस में भी जा सकता है। जैसे मान लेते हैं, सिंपल सी बात, केमिस्ट की दुकान की बात करते हैं हम। केमिस्ट की जो सबसे मेडिसिन की बात होती है एक्सपायरी, और हर एक प्रोडक्ट की तो वैसे एक्सपायरी की होती है। तो अगर मान लेते हैं कि हम गुड्स को खरीदते हैं, पुराने वाले माल को मैंने क्या करा, पुराने वाले माल को पीछे रखा और नए वाले माल को आगे रखा, और मैंने क्या करा, पुराने वाले माल को पीछे ही रहने दिया, आगे वाला माल सारा बेचते गए बेचते गए बेचते गए। लास्ट में पता चला कुछ सालों के बाद यार ये तो सारा क्या हो गया, खराब हो गया। यानी आपने अपनी इन्वेंट्री ठीक से मैनेज नहीं करी। आप दुकान पे बैठे हो और आपको यही नहीं पता कि आपके दुकान के अंदर सामान है भी या नहीं है। कस्टमर आता है, आप ढूंढते हो, नहीं मिला, कस्टमर वापस चला गया। आपके बिजनेस का गुडविल हो गई खराब कि भाई जब स्टॉक ही नहीं है यार, दुकानदार के पास सामान ही नहीं रहता, क्या करेंगे जाके। आपके पास देखा जाए इसी के साथ साथ मान लिया जाए कुछ ऐसे प्रोडक्ट भी हो सकते हैं जो कि आपके पास है तो, लेकिन आपको मिल नहीं रहे दुकान के अंदर, फिर भी आपने कस्टमर को वापस कर दिया, तब भी आपका बिजनेस लॉस में जा सकता है। और इन सभी का बचने का एक ही तरीका है कि आप अपने स्टॉक यानी जो परचेज सामान करते हो उस स्टॉक को अच्छे से मेंटेन करो। हर बिजनेस के अंदर एक चेन होता है मल्टीपल। क्या चेन होता है सर बिजनेस के अंदर, वो देखिए। सबसे पहले आपका होता है एक दुकान जो अपफ्रंट किसके सामने होता है, कस्टमर के सामने। किसके सामने होता है आपका? कस्टमर के सामने, यानी कस्टमर दुकान पे जाएगा। कस्टमर से जो दुकान होता है इनका, हर दुकान का एक होता है गोडाउन।
गोडाउन होता है। अब जो यहां से सामान यहां पे जाता है ना, इस गोडाउन से यहां पे जाता है, यही होता है हमारा नॉर्मली, भाई गोडाउन में पड़ा हुआ है लिया, क्योंकि हम सारा सामान यहां पे रख नहीं सकते। क्या स्पेस की प्रॉब्लम, और क्या सर सामान वेस्ट हो सकता है यहाँ पे, गोडाउन में सिक्योर्ड है थोड़ा। और ये सामान किससे खरीदते हैं सर? ये सामान खरीदते हैं किसी ना किसी, मान लेते हैं मैन्युफैक्चरर से। तो सर हमें जो इन्वेंट्री है, इस इन्वेंट्री को जब हम मैनेज करते हैं तो मैनेज करने के लिए हमें एक रजिस्टर मेंटेन करना होता है। और सर जो रजिस्टर हम मेंटेन करेंगे, जैसे स्कूल के अंदर आपके अटेंडेंस के लिए एक रजिस्टर मेंटेन करते थे, उस रजिस्टर को क्या बोलते थे हम? Attendance register. आप ट्यूशन के अंदर अलग रजिस्टर मेंटेन करते थे और घर के अंदर अलग रजिस्टर मेंटेन करते थे। कुछ क्लास वर्क के रजिस्टर है, कुछ होम वर्क के रजिस्टर। सेम इस स्टॉक को भी रजिस्टर मेंटेन करा जाता है, उसको बोला जाता है that is store ledger. Ledger का मतलब होता क्या है? लेजर का मतलब रजिस्टर से है। लेजर का मतलब बिल्कुल भी ऐसा नहीं समझना कि ये वाला लेजर की बात चल रहा है, ये लेजर नहीं है। लेजर का मतलब सिर्फ और सिर्फ रजिस्टर है और स्टोर लेजर मेंटेन किया जाएगा। सर जो स्टोर लेजर मेंटेन किया जाएगा हमारा, इस स्टोर लेजर की मेंटेन की बात करें तो कौन करेगा स्टोर लेजर को मेंटेन? दैट इज आपका ये करेगा स्टोर लेजर का मेंटेन, दैट इज गोडाउन वाले। आपको कोई भी सामान लेना होगा, आप फट से फोन करोगे, यहां पे आपका एक पर्सन बैठा होगा जिसको बोला जाता है स्टोर कीपर, जिसको बोला जाता है स्टोर कीपर, जो कि गोडाउन में बैठा है। कोई सामान लेने आया, आपकी दुकान में सामान नहीं है, आपने फट से फोन किया, भाई एक काम करिए सामान चेक करके बता है या नहीं है। वो बताएगा है, ठीक है भेज दे। ये यहां से इसको सामान देगा। किसको सामान देगा सर? ये ये गोडाउन देगा, कस्टमर को नहीं, दुकान को देगा। दुकान फिर कस्टमर को देगा। तो जब ये यहां से यहां सामान देगा तो इसको बेचा तो नहीं है ना इसने, तो हम यहां पे इसके लिए वर्ड यूज करेंगे, इसने क्या कर दिया, इशू। ठीक है, तो इशू का मतलब मैंने बेचा नहीं है, मैंने भाई सामने से आया मेरे पास शोरूम से, मालिक ने हुक्म किया कि भाई मेरे को सामान भेज दो और मैंने भेज दिया।
कहना है सर गोडाउन ट्रेडिंग में जाता है या प्रॉफिट एंड लॉस? अभी हम प्रॉफिट एंड लॉस मतलब ट्रेडिंग की बात नहीं कर रहे हैं, गोडाउन रेंट वैसे ट्रेडिंग का पार्ट होता है। और यहां से यहां सामान आएगा तो इसने परचेज नहीं किया होगा, इसने रिसीव किया होगा, क्योंकि परचेज करने का अधिकार तो ऑनर को होता है। गोडाउन तो क्या होता है, सामान आया ठीक है भाई रख दे, सामान गया ठीक है भाई तू ले जा सामान। और जब सामान आता है तो आपने देखा होगा जनरली ट्रक आएगा, ट्रक से फिर सामान गोडाउन में उतरेगा, फिर गोडाउन से ये एक थोड़ा सा माइंड में एक इमेजिन करो कि हाँ भाई गोडाउन में सामान आ रहा है, तो हमें किसके लिए अकाउंटिंग करना है, इस गोडाउन के लिए। और गोडाउन वाले अकाउंटिंग करेंगे, कहाँ अकाउंटिंग करेंगे, दैट इज स्टोर लेजर में। अब गोडाउन वाले दो तरीके के हो सकते हैं। जो हमारा गोडाउन वाला है यानी जो स्टोर लेजर बनाया जाएगा, लेजर दो तरीके के हो सकते हैं सर। सर स्टोर लेजर दो तरीके के, बिल्कुल। एक हो सकता है पीरियोडिकल, एक हो सकता है पीरियोडिकल, एक हो सकता है परपेचुअल। सर पीरियोडिकल क्या होता है और परपेचुअल क्या होता है? पीरियोडिकल का मतलब होता है कि भैया वहां पे हफ्ते में एक दिन एंट्री करेंगे, मतलब सामान आ गया ठीक है भाई, एक हफ्ते में बहुत कम सामान आता है तो एक दिन बैठ के सारे रजिस्टर में एंट्री कर देते हैं। यानी यहां पे हो सकता है टाइम के अकॉर्डिंग, यानी हो सकता है वीकली, हो सकता है आपका मंथली, ऐसे एंट्री करेंगे, हो सकता है तीन दिन बाद। परपेचुअल का मतलब होता है रोजाना, रोजाना मतलब रेगुलर। सामान आया, जो गोडाउन के अंदर बंदा बैठा हुआ है, भाई रखो कितने डब्बे ये आगे, वो लिखता रहेगा रखवाता रहेगा, लिखता रहेगा रखवाता रहेगा, वो परपेचुअल हो गया। तो आपके हिसाब से बेस्ट कौन सा है, परपेचुअल बेस्ट है या फिर पीरियोडिकल? तो बेस्ट परपेचुअल है, एक्यूरेसी वहां पे ज्यादा होता है। तो हमारे एग्जाम के अंदर जो स्टोर लेजर बोला जाएगा वो किसी से भी पूछा जा सकता है, तो हमें बनाना कौन सा है, परपेचुअल। पहले तो आपको थीम पता होना चाहिए, भैया ये चैप्टर बना क्यों है, चैप्टर सीख क्यों रहे हैं, कहाँ से आया नहीं आया।
तो गोडाउन के अंदर जो स्टोर कीपर बैठा होता है वो एक रजिस्टर मेंटेन करने वाला है। वो रजिस्टर कैसे मेंटेन होता है वो हम करेंगे और हम सीखेंगे, ताकि फ्यूचर में आपकी जॉब कहीं गोडाउन या कहीं रजिस्टर मेंटेन करने में लगता है तो वहां पे किस तरीके से आप उस रजिस्टर को मेंटेन करोगे आपको पता होना चाहिए। और उसके अंदर भी दो टाइप हैं, या तो आप पीरियोडिकल रजिस्टर को मेंटेन करोगे फ्यूचर में या फिर कैसे करोगे परपेचुअल। तो हम पहले परपेचुअल वाले पॉइंट को पढ़ेंगे, फिर पीरियोडिकल वाले पॉइंट को पढ़ेंगे। तो अगर हम बात करते हैं perpetual inventory system, perpetual inventory, इसको करने के हमारे पास तीन मेथड्स हैं। हालांकि वैसे ज्यादा मेथड्स हैं लेकिन पॉपुलर मेथड तीन हैं जो कि आपको सीखना होगा। एक होगा हमारा last in last out, last in and last out method. जैसे आपको एक तारीख को सामान आया, दो तारीख को सामान आया, तीन तारीख को सामान आया, ठीक है, तीन दिन आपके पास सामान आया। अब आप तीन तारीख को खड़े हो, तीन तारीख वाले दिन पे हो, तो सबसे लास्ट में कौन सा सामान आया? सबसे लास्ट में कौन सा सामान आया? मैंने last in last out, last in last out नहीं है, लास्ट इन फर्स्ट आउट है। पहले फर्स्ट आउट करते हैं, फर्स्ट आउट। सबसे लास्ट में कौन सा सामान आया? ये वाला सामान आया। अगर मेरे पास ऑफिस से ऑर्डर आता है कि भाई एक काम कर तू सामान भिजवा दे, तो मेरे पास तीन सामान है, एक इस दिन भी सामान पड़ा हुआ है, इस दिन भी सामान पड़ा हुआ है, इस डेट पे भी सामान पड़ा हुआ है। तो लास्ट इन, सबसे लास्ट में तीनों डेट में से एक तारीख, दो तारीख, तीन तारीख, तो हम तीन तारीख पे हैं, तो सबसे लास्ट वाली डेट कौन सी है? तीन तारीख। इसको सबसे पहले भेज दो, फर्स्ट आउट मतलब इसको भेज दो। यानी एक तरीके से मैं कहूं तो इस मेथड के हिसाब से न्यू वाला जो हमारा सामान होता है, न्यू वाला जो हमारा गुड्स होगा, उसको पहले हमें सेंड करना है, है ना? यही हुआ इसका मतलब।
बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट होते हैं ना जो कि जितना पुराना होता है उतना महंगा हो जाता है। बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट होते हैं और बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट होते हैं नए वाला हमारा महंगा होता है, पुराने वाला सस्ता होता है। जनरली हमने ये देखा है पुराना सामान सस्ता मिलता है। लेकिन कुछ एक प्रोडक्ट हमारा, जैसे मैं सिंपल सा एग्जांपल लूं तो वाइन की बात करते हैं, दारू की बात करते हैं, तो वाइन के अंदर क्या मानना है कि जितना ज्यादा पुराना होगा उतना महंगा होगा। तो दुकानदार क्या चाहेगा कि भाई पुरानी वाली रहने दे, इसे महंगा करके बेचेंगे, नई वाली को पहले बेचते हैं। और इस मेथड को हम एक पॉपुलर नाम से, शॉर्ट फॉर्म नाम से जानते हैं, दैट इज LIFO. LIFO. और एग्जाम में भी आपने, आपको LIFO ही बोला जाएगा। यानी आप अपने रजिस्टर को मेंटेन करिए, किसके अकॉर्डिंग मेंटेन करिए सर? LIFO के अकॉर्डिंग अपने रजिस्टर को आप मेंटेन करके दिखाइए, LIFO के अकॉर्डिंग। LIFO मतलब लास्ट इन लास्ट आउट, मतलब नए वाला माल पहले भेज दो शोरूम में, पुराने वाले को हम बाद में भेजेंगे। दूसरा मेथड आ जाता है इसके अंदर, that is first in first out. आपके सामने डेट है, जैसे एक तारीख, दो तारीख, तीन तारीख, एक फरवरी, दो फरवरी, तीन फरवरी। अब आप इस डेट पे खड़े हो तो तीन तारीख को और एक तारीख में सबसे पहले कौन सा माल आया हमारा गोडाउन में? एक तारीख वाला सबसे पहले आया, सबसे पहले आया एक तारीख वाला। तो जो फर्स्ट इन है उसको पहले बेचो। यानी इस केस के अंदर होगा क्या, पुराने माल को पहले बेचा जाए, बेचा जाए यानी भेजा जाए, यानी ओल्ड गुड्स को फर्स्ट। मैं सोल्ड वर्ड यहां पे लगा देता हूं क्योंकि हमारे दिमाग में थोड़ा चलता है, जल्दी समझ में आता है। पुराने माल को पहले बेचो, बाकी बाकायदा बाकी ये सोल्ड नहीं होगा, ये इश्यू होगा। मैंने समझाया था क्योंकि हम गोडाउन से शोरूम को भेजेंगे। ये कब होता है? ये नॉर्मली हर जगह ही होता है। मिल्क के प्रोडक्ट में देख लो, दूध वाले क्या करते हैं मदर डेयरी के अंदर, जैसे मैं देखता हूँ कि सुबह में या इवनिंग में जो वो मदर डेयरी के अंदर मिल्क आता है या मॉर्निंग में आता है, वो सबसे पहले क्या करते हैं कि वो पुराने वाले बेचेंगे और नए वाले को अंदर रखेंगे। यानी जो पहले सुबह वाला कोई दूध की थैली अगर बची हुई है, दूध का कोई पैकेट बचा हुआ है सुबह मॉर्निंग वाला, तो हम क्या करेंगे भैया पहले उसको शाम को बेच दो और जो शाम को आएगा उसे रख लेंगे, कल सुबह बेचेंगे क्योंकि वो खराब हो जाएगा।
तो कुछ बिजनेसमैन इस तरीके से रजिस्टर मेंटेन करते हैं, तो आपको तो हर हिसाब से आना चाहिए। कुछ बिजनेसमैन बोलते हैं, और ऐसा पता है क्यों हो रहा है, क्योंकि हर दिन रेट बदल जाता है। ऐसा हो सकता है कि एक तारीख को दूध का भाव था दस रुपए लीटर, और ऐसा हो सकता है कि तीन तारीख को भाव हो गया बारह रुपए लीटर। कई बार आप जाते होगे, कल तो मैंने इतने का लिया था, आज इतने का हो गया। तो डेली बेसिस पे आप सब्जी की बात कर लेते हैं, सब्जी तो डेली रेट चेंज हो जाता है। तो हमारा रेट का बड़ा पंगा आता है इसके अंदर। तीसरा हमारा है weighted average, weighted average, weighted average method. इसका कोई शॉर्ट फॉर्म नेम नहीं है, इसका है दैट इज FIFO. तो आपने बुक में भी देखेंगे ना, यूनिट में तो यही नाम लिखा होगा इन्वेंट्री के बाद, LIFO and FIFO and weighted average. और इस सारी बातों को सिखाया जाता है as per A S two, accounting standard two इन बातों को गवर्न करता है। तो इस चैप्टर के साथ हमारा एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड भी हो जाता है, that is accounting standard two. और हम क्या सीख रहे हैं सर, अपना स्टोर लेजर बनाना, यानी रजिस्टर मेंटेन करना। रजिस्टर मेंटेन करने के दो तरीके हैं, या हो सकता है पीरियोडिकल हो, या हो सकता है कैसे हो, परपेचुअल हो। अगर हम बात करें पीरियोडिकल का, हम बाद में करेंगे, पहले परपेचुअल का कर लेते हैं। तो परपेचुअल भी रजिस्टर मेंटेन करने के कितने तरीके हैं, तीन। हो सकता है लीफो, FIFO या वेटेड एवरेज। लीफो में नए वाला माल बेचना है, FIFO में पुराने वाला माल बेचना है। वेटेड एवरेज के अंदर हमें ना तो नया ना तो पुराना, हम मिक्स करके बेचेंगे। और मिक्स करके वो बेचते हैं जिनका रेट बहुत जल्दी फ्लक्चुएट हो जाता है। जैसे कि स्टॉक मार्केट के अंदर शेयर्स वगैरह जो बेचे जाते हैं वो वेटेड एवरेज पे बेचे जाते हैं, मतलब कि एवरेज निकलता है एक रेट। जैसे मान लेते हैं सुबह मैंने दस रुपए किलो मान लेते हैं प्याज खरीदा, फिर दोपहर में मैंने बारह रुपए किलो प्याज खरीदा और मुझे शाम को बेचना है। तो ना तो ऐसा तो नहीं है कि मैं एक घंटे दस रुपए किलो बेच दूँ और फिर बाकी के घंटे बारह रुपए किलो बेचूँगा। तो मैं एक एवरेज प्राइस निकाल लूँगा, यार मेरे को जो प्राइस पड़ा ना दस और बारह बाईस, यानी ग्यारह रुपए का हिसाब से पड़ा, तो मैं ग्यारह रुपए के हिसाब से बेचूँगा। तो दैट इज वेटेड एवरेज, समझे। तो हम तीनों मेथड देखेंगे। इसमें मेजरली जिस बच्चे को फॉर्मेट समझ में आ गया, और फॉर्मेट सभी को समझ में आ जाता है, जिस बच्चे को फॉर्मेट समझ में आ गया उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है इस चैप्टर में। मैंने कहा ये दो से तीन दिन, और लास्ट सेशन में मैंने कराया था तो एक ही दिन में खत्म हो गया था, तीन घंटे के अंदर चैप्टर। तो दो से तीन दिन लगना है।
आ, कृष्णा का कहना है sir trading account profit and loss, sir godown trading में जा रहा है प्रॉफिट एंड लॉस में, गोडाउन रेंट जो है वो ट्रेडिंग में जाएगा, ये पुरानी चीजें हैं। यहाँ तक सभी बच्चों को सारी चीजें समझ में आ रहा है। अब देखते हैं आगे सर इसका करने का क्या फॉर्मेट होगा, रजिस्टर किस तरीके से बनेगा। क्वेश्चन तो हम बाद में देखेंगे, मैं साथ के साथ अपना ही एक क्वेश्चन बना लेता हूं और मैं करता जाऊंगा। इस क्वेश्चन को करने के बाद थोड़ा अकाउंटिंग इक्वेशन याद आ जाता है। देखिए डेट, पर्टिकुलर, इसके बाद यहाँ पे आएगा रिसीव। अब रिसीव जब करोगे तो वहां डिटेलिंग होनी बहुत जरूरी है। सर क्या-क्या डिटेलिंग होनी चाहिए रिसीव में? रिसीव में तीन डिटेलिंग होनी जरूरी है। इसका कलर चेंज कर, पहले ठीक था। सर आपके पास क्वांटिटी होना जरूरी है कि कितने क्वांटिटी, आपको रेट पता होना चाहिए और टोटल कितने का रिसीव हुआ। दस किलो सामान दस रुपए के रेट से, तो टोटल दस रुपए, दस के हिसाब से सौ रुपए का सामान आया, ठीक है। इसके बाद यहां लिखेंगे इशू। अब इशू के अंदर भी सेम तीन कॉलम बन जाएंगे। कौन कौन से तीन कॉलम? सर क्वांटिटी कितने आपने दिए, किस रेट के दिए और क्या आपका टोटल रुपीस का गया। अब लास्ट में आएगा that is balance. Balance में भी तीनों डिटेल देनी पड़ेगी आपको कि भैया क्वांटिटी कितने बचे, किस रेट वाले क्वांटिटी के टोटल कितने बचे, यानी क्वांटिटी, रेट एंड टोटल। आपका आंसर एग्जामिनर ये पूछेगा फाइनली। अब मैं एक क्वेश्चन कर लेता हूं, और जो मैं ये क्वेश्चन कर रहा हूं यहाँ पे ऊपर लिख रहा हूं मैं स्टोर लेजर।
और that is मैं कर लेता हूं, चलो मान लो FIFO से कर लेते हैं, FIFO ऐसे तो कोई भी कर सकते थे लेकिन मैंने FIFO ले लिया। FIFO का मतलब जो पहले आया था पुराने वाले माल को बेच दो, ठीक है। तो सबसे पहले मैं सारी बातें यहाँ पे लिखता जाऊंगा और उससे करता जाऊंगा। मान लेते हैं मैंने एक जनवरी को, एक एक को, मान लो एक एक को मैंने रिसीव किया सौ क्वांटिटी रिसीव किया पांच रुपए के हिसाब से, that is पाँच सौ। सौ क्वांटिटी रिसीव किया हंड्रेड, तो इस दिन मैंने कुछ भी इशू नहीं किया, तो मेरे पास सामान जो बचा हंड्रेड क्वांटिटी बचा पांच रुपए के हिसाब से पाँच सौ। समझ में आया यहाँ तक? फिर से दो तारीख को मैंने फिर से रिसीव किया, that is मैंने तीन सौ क्वांटिटी रिसीव किया, that is छह रुपए के हिसाब से, अब अठारह सौ। यहाँ पे कुछ भी नहीं है। अब यहाँ पे मेरे पास दो तरीके के वैरायटी हो गए, सौ क्वांटिटी पांच वाले और तीन सौ क्वांटिटी छह वाले, यानी पांच सौ और ये अठारह सौ। मिक्स नहीं करना आपने। क्वेश्चन मैं अपने हिसाब से बोलता जा रहा हूं, लिखता जा रहा हूं। तीन तारीख को, तीन तारीख को तीन एक को अगेन मैंने रिसीव किया पांच सौ क्वांटिटी चार रुपए के हिसाब से, that is दो हजार खाली। और अब मेरे पास तीन तरीके के वैरायटी हो गए, सौ वाले भी हैं, तीन सौ वाले भी और पाँच सौ वाले। ये है पांच वाला, ये छह वाला, ये चार वाला, ये पाँच सौ, अठारह सौ और दो हजार, है ना। अब चलिए हम चार तारीख को हमने इशू कर दिए, और जो इशू किए ना चार तारीख को हमने यहाँ ब्रैकेट कर दिया मैंने, चार तारीख को मैंने इशू किए आठ सौ क्वांटिटी, आठ सौ यूनिट। अब हमारा चूंकि है कौन सा मेथड, FIFO. तो अब हमारे पास तीन तरीके के यूनिट हैं, ठीक है, तीन तरीके का यूनिट है हमारे पास। तो तीन तरीके के यूनिट में हमें कितने यूनिट बेचने हैं, 800। तो हमें सबसे पहले ये वाला यूनिट निकालना है कि ये वाला कि ये वाला, अब हमें फैसला करना होगा। सबसे पहले पहले वाला निकालेंगे, यानी हम जब इशू करेंगे तो पहले हमें 100 यूनिट इशू करना पड़ेगा 5 वाला, लेकिन हमें तो बेचने 800 हैं। तो अब मुझे बताइए अब कौन सा बेचना पड़ेगा, 300 यूनिट और ये 6 वाला, लेकिन अब भी 800 नहीं हुए। अब मुझे 400 और बेचने पड़ेंगे इसमें से, तभी तो 800 बनेंगे। तो अब बताओ 400 कौन से वाला होगा, 4 वाला। तो इशू की बात करें तो 500, 1800 और 1600। अब हमारे पास बचा क्या है बताइए, हमारे पास अब टोटल में से कितने बचे हैं, सिर्फ 100 ही बचे हैं, और वो भी कौन से रुपए वाले, 4 वाले, डेट that is 400। अब जब इशू किया है हमने, कितने यूनिट इशू किए, 800। तो 800 में से आपके पास 900 यूनिट पड़े हुए हैं टोटल के फॉर्म में। तो 800 में से FIFO method है, तो पुराने वाला पहले बेचो, तो पुराने वाला बेच दिया तो भाई 100 ही हुए। और जरूरत है हमें 700 का, तो अब अगला तो 300 है, तो 300 बेच दिए तो 400 हो गए। और जरूरत कितने की पड़ेगी हमें, तो 400, अब एक यही तो बचा होगा हमारे पास, इसमें से 400 बेच दिए, तो इस तरीके से बेच दिए। अब हमारे पास जब इसमें से 400 बेचे गए तो मतलब यहाँ पे 100 यूनिट ही तो बचे हैं, तो 100 यूनिट ये बचे हैं। समझ रहे हो बात को? अब हमने 5 तारीख को मान लिया जाए, 5/1 को फिर हमने रिसीव कर लिया, मान लेते हैं 600 यूनिट 5 रुपए के हिसाब से, that is 3000। अब यहाँ पे आ गए 100 रुपए और 4 वाला है और 600 5 वाला है, that is हमारे पास बच गए 3000। इससे मुश्किल है ही नहीं है सवाल, अगर आपको इतना समझ में आ रहा है बस। और ये सवाल 10 नंबर का पूछा जाता है। इस सवाल के अंदर जो भी मैं मानता हूँ जस्ट एक फॉर्मेटिंग है, और फॉर्मेटिंग से ज़्यादा कुछ नहीं है इस सवाल के अंदर। एक बार समझने के बाद हर बच्चा कर लेता है इस सवाल को। जब बच्चा कोई लास्ट टाइम पे आता है ना मेरे पास के सर कुछ पास होने के लिए बता दो, 10-12 नंबर ये करे ये करे, तो मैं बोलता हूँ पहले तो ये कर लो क्योंकि जल्दी हो जाएगा ये। अब मान लेते हैं कि 6 तारीख को, 6/1 को, आपको डेट भी स्पेसिफिक ध्यान रखना है, 6 तारीख को आपने इशू कर दी। सपोज करो आपने 50 यूनिट इशू की है, अगर आपने 50 यूनिट इशू किए हैं तो आप फीफो के अकॉर्डिंग 600 में से 50 यूनिट निकालोगे या 100 में से 50 यूनिट निकालोगे? 100 में से निकालोगे ना, तो 100 में से 50 यूनिट निकाला तो 50 इंटू में 4 यानी 200 के यूनिट निकल गए। अब बैलेंस जो बचा, अब 50 बच गए 4 वाले और 600 बच गए 5 वाले, यानी हमारे पास 200 और 3000 बच गए। 7 तारीख को मान लेते हैं अगेन इशू किया हमने 350 यूनिट, तो जब मैं 7 तारीख को अगेन इशू करूंगा 350 यूनिट, तो अब मुझे बताइए कैसे कैसे करा जाएगा। 600 में से डायरेक्ट 350 निकाल लें या फिर हम पहले 50 निकलेगा, है ना, पहले 50 निकला 4 वाला, अब 600 में से कितने निकालेंगे 300, that is 5 वाला, तो ये 200 और ये 1500। अब मेरे पास जो बचा वो 300 यूनिट बचा 5 वाला 1500। जितने बच्चे लाइव देख रहे हैं सभी बता दें, क्या आपको अभी तक के पॉइंट में कोई दिक्कत है तो आप पूछ सकते हो। यानी आप लीफो या FIFO की बात देखें, अगर आप लीफो या FIFO की बात देखो तो वो पता है कहाँ पे नजर आता है, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ वो नजर आता है इशू के टाइम पे। रिसीव करते जाओ और ऐड करते जाओ, लेकिन जब इशू करते हो तभी इंपैक्ट दिखता है उसका। तो अब हमसे पूछा जा सकता है क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 1 कि आप बताइए क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू क्या है। तो जवाब है सर क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू कितना है, 1500। जो सामान बेचा है वो कित, जो सामान आपने इशू किया है उसकी टोटल वैल्यू क्या है, तो इस टोटल वाले कॉलम को टोटल करके बता सकते हैं। ठीक है, बस आपका क्वेश्चन इतना ही पूछा जाएगा, इससे ज्यादा नहीं पूछा जाएगा। हाँ, डेट्स बढ़ जाएंगे उसके अंदर। पहले यहां तक बताइए, जितने भी लाइव क्लास में बच्चे हैं फटाफट से बता दीजिए समझ में आया या नहीं आया, कितना आया कितना गया, सारी बातें बता दो जल्दी से कमेंट में, फिर हम आगे चले। नहीं तो सर लीफो फॉर्मेट वही सेम है, बिल्कुल लीफो हो चाहे FIFO हो चाहे वेटेड एवरेज हो, फॉर्मेट तीनों में सेम है। I am Anshika, I am new student. Anshika कोई बात नहीं, इस चैप्टर का पिछले चैप्टर से लेना देना नहीं है। अगर आप स्टार्टिंग से ज्वाइन हो आज की क्लास में तो डेफिनेटली आपको समझ में आएगा ये चैप्टर। बताइए किसी बच्चे का डाउट।
बताएं फटाफट doubt. I don't know nothing about syllabus. आपके फोल्डर में मैंने डाला हुआ है कि सिलेबस में क्या-क्या है। आपके पांच यूनिट है, फर्स्ट यूनिट थ्योरी का है, सेकंड यूनिट आपका प्रैक्टिकल है, थर्ड यूनिट भी प्रैक्टिकल है, फोर्थ यूनिट भी प्रैक्टिकल है, और लास्ट वन इज कंप्यूटर, वो भी आपका थ्योरी है और उसमें से कुछ एक कंप्यूटर के कंपोनेंट पूछे जाते हैं। आप वीडियो के कंटेंट में जाएंगे मिल जाएगा। बिल्कुल कोर्स के बारे में भी बता देंगे आपको सारा ना, वीडियो आप कंटेंट में जाके देखिएगा, ईच एंड एवरीथिंग को एक्सप्लेन किया हुआ है। बाकी आपकी क्लासेस टीटीएस में रहती है, जो कि इस मंथ टीटीएस रखेंगे, और मे बी प्रोबेबिलिटी है कि नवंबर 15 के बाद, यानी आपका दशहरा दिवाली खत्म हो जाए उसके बाद रेगुलर क्लास रहेगी आपकी 15 से 18 दिन की। और हमारा टारगेट है 5 दिसंबर तक अपना सिलेबस को ख़त्म कर लें और आपका 18 दिसंबर से एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा। टोटल हमारे 5 यूनिट हैं इसके अंदर और पांचों यूनिट कवर करेंगे। और एग्ज़ाम में भी एक बार आपका एग्ज़ाम भी 5 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। वो सारी चीज़ें मैंने बताई हुई है, फिर भी एक बार मैं एक अलग से सेपरेट वीडियो बना के दे दूंगा। तो मैं एक बार इसको अगर रिमाइंड करवाऊं इसको, तो सर हमारा चल क्या रहा है, दैट इज इन्वेंट्री चैप्टर का नाम है, यूनिट नंबर 2, 10 नंबर का आपके एग्जाम में सवाल पूछा जाएगा। और इन्वेंट्री स्टॉक को बोलते हैं, स्टॉक को मैनेज करना सीखना है। कौन मैनेज करेगा, एक गोडाउन होता है और एक कस्टमर होता है और एक मैन्युफैक्चरर होता है। तो गोडाउन वाला मैनेज करेगा और गोडाउन वाला क्या करेगा, एक रजिस्टर बनाएगा और उस रजिस्टर को क्या नाम देते हैं हम, स्टोर लेजर। और रजिस्टर को बनाने के काफी सारे तरीके हैं, या तो आप पीरियोडिकल कर सकते हो या फिर आप परपेचुअल कर सकते हो। अगर पीरियोडिकल है तो आप वीकली या मंथली बनाओगे, परपेचुअल है तो आप डेली बनाओगे। इसमें अगर मैं परपेचुअल की बात करूं तो यहाँ पे 3 मेथड्स हैं आपके, LIFO, FIFO and weighted average. LIFO का मतलब नए वाला पहले माल इशू कर दो, FIFO का मतलब पुराने वाला पहले इशू करो, वेटेड में मिक्स करके करना है आपने। मैंने एक लीफो से आपको FIFO से एक क्वेश्चंस करके दिखाया जिसमें पुराने वाला माल पहले बेचा। सबसे पहले तारीख को 100 क्वांटिटी आया तो 500, तो बैलेंस भी हमारे पास बच गया 500। फिर हमने 2 तारीख को 300 यूनिट लिया तो फिर हमारे पास 2 टाइप के स्टॉक बच गए हैं, एक 100 यूनिट और एक 300 यूनिट। इसके बाद देखा जाए।
इसके बाद तीसरे टाइम पे भी हमने खरीदा 2000 का। अब हमारे पास तीन टाइप के यूनिट हो गए हैं, तीनों ऊपर वाले भी हो गए और ये तो इतने यूनिट हो गए। अब हमने 4 तारीख को इशू कर दिया है, तो इशू कितने यूनिट किए हैं, 800 यूनिट मैंने यहाँ लिख दिया है। तो 800 यूनिट में क्योंकि ये FIFO है तो पहले ये वाला 100 बेचेंगे, फिर ये वाला 300 बेचेंगे। अब 400 और कम पड़ रहे हैं तो इसमें से 400 निकाल के हमने इसको बेचा है। रेट पे खासा ध्यान देना है। अब मेरे पास जो स्टॉक बचा ओनली 100 बचा है, वो किस में से बचा है ओनली 100 सर? इस 500 में से ओनली बचा हुआ है। फाइव वन को क्या है, रिसीव 600 फाइव थ्री थाउजेंड रुपीज, ठीक है। अब बात करते हैं सर, हमने 600 यूनिट खरीद लिए तो ये एड ऑन होके टोटल इतना हो गया। अब हमने फिर से इशू किए 50। अब हमारे पास चैलेंज है सर, दो तरीके के यूनिट है, 50 इसमें से दे इसमें, क्योंकि FIFO चल रहा है तो इसमें से 50 दे दिया और इसका रेट 40 था। अब दो तरीके का 50 ये बचा हुआ है और 600 ये बचा हुआ है। लास्ट में मैंने 350 इशू किया है, जिसमें से 50 हमने पहले ये वाला ले लिया और इसमें से मैंने 300 ले लिया। अब मेरे पास नेट में 300 यूनिट बचा हुआ है। एग्जामिनर ने पूछा कि बताइए आपके पास क्लोजिंग स्टॉक कितने क्वांटिटी हैं, तो सर 300 क्वांटिटी हैं। किस रेट के हैं? सर 5 रुपए के रेट से हैं। कितने रुपए के हैं? सर 1500 रुपए के हैं। हम तीनों जवाब इजीली दे सकते हैं। देखो अंशिका, जो एसओएल का स्टडी मटेरियल मिला है खासकर अकाउंट्स, उसमें से इन्वेंट्री चैप्टर बहुत ही अच्छा दे रखा है, आप कर सकते हो। बाकी चैप्टर आपके सही से नहीं गिवन, उसमें इवन दो सिंगल एंट्री भी गिवन है जो कि सिलेबस का पार्ट नहीं है, तो बहुत सारे सिलेबस वो पुराने चलाए जा रहे हैं। अब नए वाले इस साल का मैं देखूंगा कि क्या मिला है स्टडी मटेरियल में, उसमें सिंगल एंट्री दे रखा है जो कि not a part of syllabus, और कुछ चैप्टर ऐसे भी डाल दिए हैं जो कि सिलेबस का पार्ट ही नहीं है, तब भी डाला हुआ है, तो उसको अभी आप इग्नोर करें। बुक आप ले लें जे आर मोंगा। अब देखिए मैं इसी को अगर मैं इमेजिन करना, आप अभी सीख नहीं रहे हो, बस इमेजिन करो, क्योंकि मैंने 2 से 3 दिन लिया है। एक दिन मैं FIFO करा दूंगा, एक दिन मैं लिफो FIFO दोनों हो जाएगा, एवरेज एक दिन में हो जाएगा। तो दिमाग से सोचते हैं कि अगर हमारा होता, अगर हमारा होता लीफो, तो मैं जो 800 यूनिट निकालता तो 500 ये वाला निकालता और 300 ये, और ये 100 जो बचता वो 5 रुपए वाला बचता। बस यही कॉन्सेप्ट हमें लीफो के अंदर फॉलो करना है, ठीक है ना। तो कुछ एक सवाल है, that is देख लेते हैं ये किसकी बात कर रहा है। ये भी FIFO की बात कर रहा है और कहता है पीरियोडिक इन्वेंट्री। अभी पीरियोडिक नहीं करेंगे हम, सिर्फ अभी सीख रहे हैं कौन सा, परपेचुअल। तो इस सवाल को आपके बुक का पहला सवाल है, तो अंडर हम परपेचुअल सिस्टम इसको कर लेंगे। अब देखिए सबसे पहले ओपनिंग स्टॉक गिवन है सर, ओपनिंग स्टॉक कितने गिवन है, 1000 यूनिट 20 वाले। तो इस सवाल को कर लें क्या, इस सवाल को कर ले, 5-6 एंट्री, 1 2 3 4 5 6 एंट्री है। मैं थोड़ा सा, आप सभी के पास किताब हो तो आप देखिएगा।
ठीक है, चलिए मुझे पिछला क्वेश्चंस का फॉर्मेट फॉलो करना पड़ेगा। चलिए इसको ठीक कर लेते हैं, हमें फॉर्मेट ही तो चाहिए, थोड़ा टाइम बच जाएगा और कुछ नहीं। चलिए सर, इसी फॉर्मेट को मैंने कॉपी कर लिया थोड़ा टाइम बचाने के लिए, ऑल्दो और कोई रीज़न नहीं है। हम फटाफट से कर लेते हैं। और कौन से मेथड बोला गया है? अंडर FIFO, और हम FIFO कर रहे हैं। शायद ये आपको प्रॉपर विजुअल ना हो तो आप सभी बच्चे के पास किताब है, किताब में से देख सकते हैं। सर किताब का नाम क्या है? सर किताब का नाम जे आर मोंगा है और आपकी किताब का ही क्वेश्चन है ये। चलिए, कहता है जनवरी एक को ओपनिंग बैलेंस है, तो हम लिखेंगे यहाँ एक एक, और हमारा क्या है, बैलेंस है, तो अब ये भी ब्लैंक चला जाएगा, है ना। चलो एक कॉलम नीचे आ गया, कोई बात नहीं। कितने बैलेंस है ओपनिंग में? हजार क्वांटिटी। कितने वाला? बीस वाला, मतलब बीस हजार, मतलब बीस हजार, ठीक है। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं फरवरी दस। कहता है परचेज किया यानी रिसीव, कितने क्वांटिटी रिसीव किए सर? पाँच सौ। कितने वाला? पच्चीस। कितने हो गए? बारह पाँच सौ।
दस, एक हजार और पाँच सौ, पच्चीस, नहीं नहीं, बीस और पच्चीस, बीस हजार और बारह पाँच सौ, एक डन, दो डन। तेरह तारीख को फिर चार सौ खरीद लिए बाईस में, फिर से रिसीव कितने, चार सौ बाईस, एटी एट हंड्रेड। तो अब मेरे पास बचे हजार, पाँच सौ और चार सौ, ये बाईस, ये पच्चीस, ये बीस, ये बीस हजार, ये बारह पाँच सौ और ये एटी एट हंड्रेड। थोड़ा स्पीड में कर रहे हैं लेकिन ठीक है, आसान सवाल है। अब मैंने बारह सौ यूनिट इशू करे, सोल्ड यानी इशू, कब किए मैंने, बीस को हमने इशू कर दिए, कितने, बारह सौ। तो सर बारह सौ यूनिट किया, FIFO है तो पहले हजार ये वाला निकालो और फिर दो सौ इसमें से निकालो, यानी पाँच सौ दो सौ इसमें से निकालो, तो कितने वाला, पच्चीस वाला। तो ये सर बीस हजार और पच्चीस पाँच हजार, पाँच हजार ही होंगे ना। चलिए अब बचे कितने, इसमें से बचे तीन सौ, इसमें से बचे चार सौ, ये पच्चीस यानी पिछहत्तर सौ और ये बाईस यानी अठासी सौ। बीस के बाद फिर छः अप्रैल को हमने पाँच सौ यूनिट बेच दिए, छः चार को। मैं डेट के आगे कई बार नहीं लिख रहा, दो मार्च था क्या, मार्च है ये, तीन है ये, डेट देख लेना एक बार, ठीक है। फिर से इशू किया, कितने इशू किए हमने, पाँच सौ। अब पाँच सौ कौन सा लेंगे हम सर, एक तो तीन सौ ये चला गया पच्चीस और दो सौ इसमें से चला गया, that is बाईस, ये हो गया हमारा फोर्टी फोर। देख रहे हो कितना आसान है ये। और ये बचे कितने इसमें से, है ना। थोड़ा स्पीड में कर रहा हूं लेकिन आप देखिएगा बाद में, ठीक है। पेज नंबर क्या है, पेज नंबर क्या है बता दो किसी बच्चे को। टेन पॉइंट नाइन है पेज नंबर। ये चार सौ भी हो गए। आ, फिर बारह तारीख को मैंने चार सौ परचेज कर लिया, बारह तारीख को मैंने रिसीव कर लिया, कितने, चार सौ, किस रेट का, पच्चीस, तो कितने हो गए दस हजार। तो दो सौ हो गए बाईस वाले और चार सौ हो गए पच्चीस वाले, दस हजार चौवालीस सौ, दस हजार और चौवालीस सौ। इसके बाद क्या किया है, लास्ट तीस जून तीस छः इशू कर दिया, कितने? 500, तो 200 ये वाले और 300 ये वाले, 22 और 25, तो ये हो गया 4400 और ये हो गए 7500, और बचे कितने? 100 25, तो बच गए 2500। तो आप आंसर चेक कर सकते हो, आंसर में गिवन होगा। तो ये पूरा सवाल था सिंपल सा, और ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे एग्जाम में, ठीक है। तो हमने पीरियोडिक करा है, तो आज हमने एक मेथड खत्म कर लिया। दैट मेथड इज कौन सा हमारा? FIFO method.